जो पुरूस है वो तो रोज रात में जो सद्या होता उसके साथ करता है ना तो उसी में और पैदा हो जाता है आप लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा ठीक है लेकिन अंतिम में भीतर मत खुशाओ उसको बाहर कर दो अब करता तो है तो उसी में अब समझ लेजिए संख्या घच रही है अब आप जान लेजिए कि जो संख्या थी पहले आप पत्रकार लोग में ठीक से समझिए सरकारी नौकरी और रोजगार को जोड़ कर देखने वाले लोगों की मुर्टता पर मुझे हसी आती है सरकारी नौकरी रोज़गार का एक साथन है ये फूरा रोज़गार नहीं है, आप 13 करोण के जंत्रुख्या वाले बिहार में सरकारी नौकरी के दरिये लोगों को रोज़गार खाली नहीं दे सकते हैं सरकारी नौकरी मिली है, मिस्चित तौपर एक लाग पचीस जार लोगों को सरकार ने नियुक्ति पत्र बाटा है, उसमें घोटाला हुआ, किसको मिला नहीं मिला ये बात नहीं है, पहले ये समझेए, क्या एक लाग पचीस जार लोगों को नए लोगों को रोजगार नौकरी रहे थे उनका शर्विस कंदिशन बतला मतलब पहले वो नियोजित शिक्षक्त के तार पर काम करेंगे अब उनको कोई नए लोगों को नौकरी में नहीं मिली कितनी एक्जेक्ट है वो तो सरकार आकड़ा नहीं जारी कर रही है कि कितने नए बिहार के बच्चों को नौकरी मिली है मेरा अपना हमान है कि वो संक्या 25-30,000 से जादा नहीं है और इतने बड़े राज्य में 10 लाथ नौकरी का वाधा करने वाले लोग अगर 30,000 नौकरी दे जी और नितीज जी आज 32 वरस से बिहार में शासन कर रहे हैं देश का बिहार आज देश का सबसे गरीब सबसे पिछड़ा सबसे ज्यादा खुकमरी और सबसे ज्यादा अशिक्षा विरोजगारी वाला राज्य है दस कुछ शिक्षकों को निरुटी पत्र बाग दिया और पीट थपतपा लिया कि पूरा विहार को हमने रोजगार में कर दिया ऐसे मुर्खता वाली बात यहीं यहां के शासन चलाने का इंदोनों लोगों का नजरिया है पूरे विहार को अनपड़ बनाओ पूरे विहार को मजदूर रखो कुछ लोगों को दस-विस-पितास लुसीक वीर्चम तो खुदी क करते हिगहार काम हमारा इजन्ड़ा समातिक समें हुशी था पत्रकार होने के नाफे सवाल जरूर पूछिए कि 1,20,000,000 लोगों को जो निऊक्ति पत्र दी गई उस में कितने बिहार के नय लोगों को कि इंद्र सरकार को नियुक्ति पत्र दी गई है कितने नए लोगों को ये नौकरी मिली है। देखिए ऐसा है जब आप भोट देते हैं तो चाहे मुखिया का चुनाओं कीजिए, बिधायक का चुनाओं कीजिए, सांसत का चुनाओं कीजिए, राज्य में सरकार बनाईए कि केंदर सरकार में चुनाओं सरकार बनाईए, सब ही सरकारों की जिम्मेवारी है कि बिहार में लोगों की स्किति को बहतर बनाया जाए, केंदर सरकार तो निश्चित और परदोसी है, भी उन्होंने काम नहीं किया, लेकिन केंदर में कांग्रेस क प्रक्राइट श्त्राइब के दुक्राइब सब्लिक प्राइब कुछ को आंकड़ा दे रहाओं की दो करोण बिहार के बच्चे अपना धर परिवार छोड़ कर सालों भर 10,000-15,000 रुपया के मज़िदूरी करने के लिए पूरे देश में धका का रहें गाली सुन रहे हैं और आप एक लाग लोगों का निवतिपतर बांट कर 35 वरस्य पर राज कर रहें यहां पर दाई लाग करोड का बज़ट लेकर बैठे हुए हैं और आप एक लाग पिचिस जार लोगों को निवतिपतर बांट कर अपना फीठ थपत पा रहे हैं लोग कहां रसातल में चले गए यह लोगों की आसाओं को अपेक्षा को इतना दबा दिया गया है कि लोग कुछ मांगे ही नहीं कि सरकार अगर कर रहे हैं कि एक करोण एक लाख पचीज जार लोगों को निवती पत्र गया तो यह भी तो पूछो कि मैं यह दो करोण लोग जो मस्दूरी कर रहे हैं उसका वो उनको कब रोजगार मिलेगा यह बताओ कि अंदर क्या कर रहा है राज्य का कर रहा है कुर्सी पर आप बैठे हैं तो आपसे नहीं पूछेंगे तो किससे पूछेंगे इस पूछेंगे बिल्कुल यह ठीक मान सिकता है जिसकी जितनी संक्या है उसके हिसाब से उसकी सथा में संसादर में भागिदारी होनी चाहिए रिपोर्ट नितिश कुमार लेकर आए है महागरवंदर की सरकार लेकर आई है उसमें वो बता रहे हैं कि समाज का एक बड़ा वर्ग है जिसको भागिदारी नहीं मिली या उसको संसाधन का लाब नहीं मिला तो पिछले 33 वरस से सत्था पर बैठा कौन है नितिश कुमार औ नहीं मिली तो आरजेडी को और नितिश कुमार को यह बताना चाहिए कि उनके तलों में कितने विधायक कितने सांसद इन बंचित वर्गों के हैं कितने विधायक और विधायक जीत कर आए इन बंचित वर्गों से उन लोगों को इन लोगों ने सरकार में शामिल किया मंत्र भी मनाया उनको कौन सा भी भाग दिया वैई आज बिहार सरकार का बजट है दो लाग च्याली से दार करोर में साथ परसेंट बजट की रासी वाले विभाग सिर्फ और सिर्फ दो विक्तियों के पास हैं वो है निपिस्कुमार और तेश्मी जादों तो बिल्कुल सर्वे के ह कर रहा हूं कि जिन लोगों को भागीदारी नहीं मिली उनको तुरंत भागीदारी दीजिए उनको मंत्राले दीजिए उनको जगह दीजिए तेस्वी आदव को अपना एक विभाग कम से कम छोड़कर किसी मुस्लिम समाज के विदायक को देना चाहिए नितिश्कुमार जि आइना में ole Lak ani मिला तो बहुत अच्छी बात है कथ अपना अइना दिहारा न चहला नहीं अहां कि हम हीने नहीं हक मारी हिए वैंति साल त हम 93 साल बहुत लंबा समय होता है विद्श्कुमार नहीं हो सकते हिरि पर तेसी साल से हमने इस साले समाज का हक मार कर हम बैटे हुए ह अगर कोई आदमी सत्ता चला रहा है तीस वरस चलाने के बाद कहता है कि हमारा राज्य सबसे पिछड़ा है आप तो यहीं बतार है कि आपको चलाने नहीं आया क्योंकि तीस वरस पहले कई राज्यों में जहां मुख्यमंत्री बने अपने राज्य को आगे निकाल लिया आप नहीं निखाल पाए तो दोसी आप ही है आप ही को जनता अभी सबक सिखाई की चुना हो आएगा क्यों विद्धान मंदल और विद्धान सभाव विद्धान परिशद में मुख्यमंत्री मितिस कुमार प्रजनम धर के बयान देते देते जो बयान दिये है और इससे का चौधरी मितिस कुमार को जानते हैं जिहां राज्यमें इतने लोग भी को जानने कहुंसे करिंप हम 17加入 लोष प्रिट कि से और सभादी के राजनितिक तौट पर घिर गये अद अब उनको समझ में आ नहीं रहा है तो आप अधाकी विबात कई महीनों से मितिस्कुमार बोलना कुछ सुरू करते हैं बोल कुछ और जाते हैं अब कल उन्होंने जो फटिलिटी पे जो का बात कही है स्वतंत्र भारत के इतिहास में कोई सिटिंग मुख्य मंत्री इस तरह का भासा और इस तरह के उदारन का प्रयोग विनानसभा के पटल पर करें यह आज तक को इसका उधारन नहीं दिखाता है कि इस आदमी की क्या मनो किस्ति है क्या देसा है या तो उनको को समझ में तक बोल किया रही है अब उनके राजनीत का अंतिम दौर चल रहा है दो चाप 5-6 महीना जितना दिन खीच कर चल ले इसके आगे अब चलने वाले नहीं है पूरे विहार की दंता रोज देख रही है जिर्वेक बयान का मतलब नहीं है उनकी अस्र में दन सिलता उनकी राजनीतिक हरा किरी कभी देखिए जो राष्टपती आये थी महामहीन के सामने खड़े होकर पोडियम से भासन दे रहे हैं तो कभी कुर्ता उठा रहे हैं कभी बाल बना रहे हैं मतलब उनको लगता ही नहीं है कि सारवजरिक मंच पर खड़े होकर बात करने का जो बेसिकता और तरीका है वो भी नह सब्सक्राइब कर रहे हैं कि जो पीएगा वो मरेगा अपने आपको बड़ा काबिल समझ रहे हैं जबकि जनता नीचे हमस रही है हर गाव में हर घर में तू-थू और राय निकिस कुमार के नाम पर और उपर बैठे में जो वह है न राजा की एक कहानी कि राजा जब महंग पने का शौक हुआ तो किसी ने बताया और पतला और पतला कोई गुरुकर में आकर ऐसा काजयक बिना कपड़ा पहनाई ही उनको हाथी पर बैठा दिया राजा घूम रहे हैं वाह वाह कितना बढ़िया कितना बढ़िया राजा नंगा घूम रहा है उसको पता ही नहीं चल कि मैं नंगा हून तो मितीश कुमार की हालत है उनके चार्माज कुमारी नंकी ऑर और उनकी आज्ञान पर उनके कुशासन पर दिखेगा जब कोई खड़ा ऊखे ख़ा देगा कि सरीब प्रतुमस्तरी नहीं है और वो मगाने का उसर आएगा चुनाव में जब उनका दल हरेगा तो दिखेगा उनको आइने के तरह कि उनके शरीर पर कुछ बचाही नहीं है, उनके दल के कुछ बचाही नहीं है, जनता भी कुछ बात उनके लिए बची नहीं है। तो किस इस्कूल में गये सेक्स एजुकेशन की उनको पढ़ाई हुई जिसमें ये बताया गया कि मुख्यमंत्री को विदान सभा में खड़े होकर जन्शंक्या नियंत्रों पर एक विशेश टिपणी करनी चाहिए, ये जिस्वी यादों का भी ज्याम्न का प्रदर्शन है। आपको यहीं लगेगा हम लिजे कि हम अंतरिक्स में नहीं गए। ऊंको नहीं मालूं एक अंतरिक्स में क्या होता है। तो जिसमियादों भुद्धियाले में नहीं राध्य जाता है। इस राज्य में आधी अबादी महिलाओं की है और जिस भासा का वो प्रियोग कर रहे हैं, जिस तरह क्या संदर्व में वहने बात की है, ये सेक्स एजुकेशन का हिस्सा है, तो जस्वी आदो के ही विभाग पार्टी के यहां पर आजकल सिक्षा मुंत्री नहां के सेक्स एज आपका जो ये पर दियात्रा है, जरूरी भी है, बहुत अच्छा भी है, इन पे लोग भरोसा भी कर रहे हैं, लेकिन क्या भरोसा आगे जाकर के ये फिर, बहुत सारे आद्मी का ये भी क्याना है, ये विजेपिक आजन्टा है, ये किसी और पार्टी में ये बाद मिल सकते आप बिल्कुल भरोसा नहीं करना चाहिए, एक हिंदी में हम लोग के बुजूर्गों ने, हम लोग की सपेता में एक कहावत है कि कतनी पर नहीं, करनी पर जाएए, बोलने के लिए तो सब अच्छा ही बोलता है, हम जो कर रहा हैं उसको सुनिया, लेकिन भरोसा उस पर कीज कर रहे हैं, हम जो कर रहे हैं वाक्यां के सामने हैं, हम Beyond people के वी टीम हैं कि सवाल यह है कि यहां जो दल June, इनको मुफ्ध खोरी की आदत पड़ गई है, भाजपा के डर से लालू को भोट मिल जाता है, लालू के दर से भाजपा को भोट मिल जाता है, जब मुफ्ध में आप आपको शासन करने की आदत पड़ गई भोट लेने की आदत पड़ गई तो आपको तो डर ये हमेशा सताएगा कि कोई आदमी अगर खड़ा हो जाए बिहार की जंता को कोई तीसरा रास्ता दिख जाए तो इन दोनों की मुफ्त की दुकान बंध हो जाएगी तो बाग बाग चिला रहे हैं भाई हमने तो कोई दल नहीं बनाया है तो कहीं भोट नहीं मांग रहे हैं आप किसी भी सभा में हमको दिखा दीजिये हमने कहा हो कि भाई बोट इनको दीजिये कि मत दीजिये हम तो यह भी नहीं कर रहे हैं कि जिन्नों ने आपके बच्चों को मजदूर और के खालार कर रहे हैं कि आपके बिचु को पढ़ाया रोजगार दिया बूट दिजिए आगर की खिलाः आध भातchy कि श्विक्यार कर रहे कि वहीं वो लोग हैं जिन्होंने यहां के बच्छों को असिचित अन्पौर्ण मजदूर बनाया है मैं तो दो सब्सक्राइब में सब्सक्राइब है उसमें 65 फीसदी आरक्षन को बढ़ा रहें के 75 फीसदी आरक्षन को उपर दिया है मेरे भाई ऐसा है पहली बात आप यह समखिए कि इस सर्वे का जनगन्ना नहीं यह सर्वे इसका कोई वैधानिक अधार नहीं है डो आरक्षन की जो वेवस्था अपनी हुई है वह सुप्रीम कोट के द्वारत तहे की गई है वह किसी विहार विदान सभार्या कि बीधान सभाल के बाहर कियूंत का मामला है विहार सरकार अगर उसमें कुछ सर्सोधन करना चाहती है तो उनको करना छहीं अगर देश के कानून के अंतरगत वो किया जा सकता है तो मैं बार बार कहा हूं कि जिसकी जो संख्या है अगर कोई समाथ पीछे है तो उसको उसकी भागीदारी मिल नीचेंगे लेकिन उनके भागीदारी के नाम पर अपना घर भरने की जोद बात है आप पुले समाथ की भागीदारी की बात कर रहे हैं और खुद ही लूटके अपने और अपने बच्चे बन बैठे हुए हैं नितीश और लानू को छोड़कर पिछले 32 साल में विहार में राज कौन कर र पाया गया कि भी तुम समाज के बड़े वर को लाग नहीं मिला तो आप किसने नहीं दिया आप पतरकार है अप लाग देजिएगा जो सब्सक्राव बैठा उसी को नहीं देना है तो उससे सवाल नहीं पूछ रहो बाक जाना है दाहीने तो जाना है कलकत्ता अबैड के दिल सथा में कौन बैठा है तो बैठा है को उनसे पूछ के ओड़े नहीं कि सर अगर आप तो बटीस वरस ही तो आंकड़े आए आपको इस्तिफाते देना चाहिए था या बटीस वरस से को रहा है कि हम पिछले समाज का भाला करने के लिए खड़ा है और उनी पिछले समाज का पंचित करके कुर्सी पर बैठे और एक दो साल से नहीं बटीस साल से बैठे तो दोस किस पर लगा रहे हो वाई दोसी तुम हो तुम इस्तिफात हो कितना खूस है अभी तो कुछ बरस से पुत्रकाहिता कर रहे हो गया अगर आपको ज्यादा राजवित समझ में आता है हमको तो उतना नहीं समझ है अभी चार महिने के बाद चुनाव होगा और जन्ता खूस है तो इनको बहुत बहुत से जिफाएगी तभी आपको सामने द किलने के से कहा है अब कि आ थे चार के दिमाग में आपके दिमाग में ऐसा लगा हुआ अब कितने आप शेघव झा 선 अब्स लिग से दिन सविं रहे हैं यहांद जितने लोग आते हैं से कृड़ी में लो,iblical नच कि ए हम लोगा जीवन अब सुधरने वाला है क्योंकि जाती है सर्वे हो गया तो कोई नहीं एक आदमी भी बोला आपको बोल रहा है आपको ज्यादा समझ है और अगर मान लेजें कि हमारी गलत समझ है इसमें क्या बहुत है चार मेना के पाद चुनाव होगा विहार की जनता बहु अगर निपिसकुमार को पांट से ज्यादा सीट आ गया तो हम यह काम छोड़ देने हैं तो मैं अगर दम है आप जनता की बात कह रहे हो अगर आप में दम है आपके कहिए कि ना भीया देश में बहुत सब लोग जनता पहने सब लोग खुस है और आप लोगों क्यों आप प पते निये लोग का मानसिक्ता बता रहे हैं आपका क्राम लोगों का सवाल पूछना है लोगों की क्या मानसिक्ता है उस पर आप टिपनी कर सकते हैं लेकिन इतने विश्वास से की लोग क्या सोचते हैं अगर आप ही को मालूम है तो आप ही को सब मालूम है फिर हम से पूछ वो लोग कह रहे हैं कि भया हमको भागिदारी तो क्यों नहीं दे रहा हूं जिसकी संख्या कम बताई वो कह रहा है भया हमारा संख्या इनों ने कम कर दिया दोनों से लोग मालेंगे इनको और चुनाव परिणामों में आपको देखिएगा कि क्या होता है कर देखिए नितीश कुमार का मैं बार बार आपको कह रहा हूं नितीश कुमार को आप लोग इतना बड़ा निता बनात बताते हैं बिहार में बैठके हम भी तो देश कि रावनी थोड़ा बहुत समझते हैं 42 विधायक वाले MLA के पार्टी को मितीश कुमार को 75 साल की इस उम्र में पूछ कौन रहा है आप लोग तो बिहार महला किये कि ये इंडिया के प्रधनमंत्री के फेस होंगे संयोजक तक तो बनाया नहीं इन्होंने नाम रखा दूसरा तो उसको हटा के कर दिया इंडिया ये गए बात करने कुछ इनको कोई तरजी भी नहीं मिली कि तो खुद से मुम्या मिठ्व होने वाली बात है और विहार के पत्रकार जो है अपनी अज्यानता कहिए या विहार कि पत्रकार के पति उनका फ्रें मेंन को लगता है कि विहार का ही कोई बोजाएं को नितीश में कि क्या है क्यों बंद जाएंगे आइध सबसे बड़ी विप्क्षी पार्टि कंग्रेसज है कॉंग्रेस अपना छोड़कर इनको क्यों बना देगी दूसरे नंबर पर त्रिन मान लेगा आप क्या उस गड़ बंदर में ऐसा चीज ला रहे हैं जो दूसरा नहीं ला सकता है और यह हम नहीं को रहे हैं पिछले 6 मेना में ही आप लोग उचल रहे थे पटना में बैठक हो गया तो नितिश कुमार की कहानी राजनितिक कहानी का अब अम का आगया है यह पांच मिनट लास्ट के जिसे पिक्चर महता है ना पांच मिनट का मारधार हरता वो अब क्लाइमेक्स चल रहा है नितिश कुमार के राजनितिक जीवन का पटाचेव होने वाला है जातिकत जन्याना के बाद कल सरकार आर्थिक सब्सक्राइश किया उसमें विहार दिन में एक सो रुप्या नहीं कमाता है आप जो बता रहे हैं यह भी जो आकड़े सरकार ने जारी किया है यह जन्ता को बेवबू बनाने वाली बात है यह हाउसोल्ड इंकम है यह इंडिविज्वल इंकम नहीं है वर्ल्ड बैंक का आकड़ा उठाकर देख लीजिए असी प्रतिसत्त बिहार के लोग दिन में सव रुप्या नहीं कमाते हैं यह जानने के लिए हमको नितिश कुमार का सर्वे देखने की ज़रूरत नहीं है नेट पर यह डेटा है और देश और दुनिया के जो सबसे अथेंटिक डेटा सोर्स हैं वो यह बता रहे हैं नितिश कुमार के फर्दीवा डेटा उनके क्लेम को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है अगर दिन का मजदूरी थीन सो है तो सो रूपया कैसे है अगर एक परिवार में एक आत्मी को मजदूरी मिली थीन सो रूपया उस परिवार में पांच आत्मी है तो दिन में हर वेत्ति पर कितना पढ़ा साथ रूपया और उस आत्मी को भी महिने में पद्रफ दिन रहा नासा का ज्यान है ने विशै जोły के उपर गंजी पहने वहीं बिजार में नेता आई जह जीवन में इसकुल नहीं गया पर सबसे पिछले। भेंज हो जब है नहीं रहे हैं। इस स्कुर्ण करना हिं। इसको लिख्णी नहीं आता कि वो नहीं बता सकता है लेकिनों विकास का पर लंबा चोड़ा भासन दे रहा है अभी आपने कुछ दिन पहले देखा होगा यहां के महाग्यानी उक्मुख्यमंत्री तेस्वियादों ने कहा कि GDP तो सबसे ज्यादा बिहार का है उनको यह समझ में ही नहीं कि GDP है क्या अगर बिहार का GDP सबसे ज्याद कि तवक्यमंत्री कैमेरे पर करें के हम लों तो देसमें सबसे ज्यादा गिड़ीप हमलों का है हुआ यह ऑफसर ने बताया होगा कि जब डिपी में ग्रोथ हम लोका सबसे ज्यादा है तो GDP और GDP के ग्रोथ का अंतर भी नहीं समझ में आया बोल दिया कि GDP देश में सबसे ज् जब जीवन में पढ़े नहीं तो यही आपका दसाथ होगा पिछली बार कब इन लोगों में एक किताब पढ़ी होगी हो इनको जारी करना चाहिए जैसे सरकार का एक मेंडेट है ना कि आपको बताना है कि कितना पैसा आपका संपत्ती में क्या घट बढ़ा अगर मेरा बस चले तो एक नियम यह भी होना चाहिए कि जो नेता है कम से कम यह जारी करें कि या पिछले एक साल में आपने कौन सी एक पुस्तक पढ़ी एक किताब पढ़ा है कि लोग को क्या मतलब है इस चीजों से गया उलूल जलू बकवास किया लोगों को जाती धरम में बाटा पैसा सराब बालू का काम किया पैसा वसूल के टिकन बाटा जात के नाम पर लोग बेरीवी में मजबूरी में भोट दे देते हैं उसके बाद नेता बनकर ज्यान दे रहा है जीडीपी का फूल फॉर्म अगर बिना कागजोगस देखे हुए तो हम लोग माने जाएंगे कि वह जीडीपी होता कि यह खाला लको बताए यह जीडीपी क्या होता है बिहार का कितना है कम है जादा है छोड़ दीपिया अपने सब सलाकारों की मदद ले है तो हम यह काम छोड़कर ते जस्वी आदो का धंड़ने लेगे वह फिले चार दिन तयारी करते खानी कैमरा पर आके समझा दे जीडीपी कैलकुलेट कैसे होता है यह क्या बताएंगे जीडीपी की बात पर आप लोग भी बरका सवाल किये दा रहें ते जस्वी आदों व मतल्य क्राइब तो कर दो दैंट यहां मैं जाएंगे आपके बाबीजी का आप पड़िये चाए Lahir a रहें जाकि उसमें आपकी योंग कि तरह है ठीक है भी डंड़ने अ